First of all good morning to all of you. अपन देखते हैं लेक्चर नंबर 24, वो अपना नेक्स्ट लेक्चर है और यूनिट भी अपनी नेक्स्ट है, यूनिट नंबर 7 है अपनी, वो है कौन सी, सीवेज ट्रीटमेंट। तो जैसा कि हमने हमारा वाटर ट्रीटमेंट के अंदर किया था, सेम प्रोसीजर हम किस में करेंगे, सीवेज ट्रीटमेंट में। तो पहले अपन छोटा सा ही डिस्कस करते हैं कि भाई सीवेज ट्रीटमेंट एक्चुअली अपन क्यों कर रहे हैं। भाई वाटर ट्रीटमेंट अपन इसलिए कर रहे थे कि पानी जो है वो आ रहा था हमारे पास, उसके अंदर काफ़ी सारी इंप्योरिटीज़ थी और उस पानी को हमें इनहेल करना था, पानी को हमें पीना था। तो हम उन सभी इंप्योरिटीज़ को हटाएंगे, मतलब वाटर का ट्रीटमेंट करेंगे, इंप्योरिटीज़ को हटाएंगे और साफ पानी हम पिएंगे। क्लियर है क्या नहीं? इसलिए हम वाटर का ट्रीटमेंट कर रहे थे। लेकिन सीवेज का ट्रीटमेंट क्यों कर रहे हैं? अब उस पानी को हम यूज़ कर चुके हैं, वो गंदी नालियों में बह रहा है, वो सीवेज बन चुका है, उसमें न जाने कितना तो कचरा है, पानी के साथ साथ बहुत सारा ऑर्गेनिक मैटर है, तो वो तो पूरा पूरा सीवेज अपना साथ में बह रहा है। अब उस सीवेज को, उस गंदे पानी को ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत कहाँ से पड़ी, क्यों कर रहे हैं हम ट्रीटमेंट? तो उसकी भी हम क्वालिटीज़ काफ़ी सारी जो होती हैं हम देख चुके हैं लास्ट लेक्चर के अंदर कि भाई सीवेज के अंदर ये क्वालिटी पैरामीटर्स होते हैं, ठीक है। अब उन क्वालिटी पैरामीटर्स को, मतलब जो सीवेज में वो क्वालिटीज़ है उनको अपन को रिमूव करना पड़ेगा इस प्रोसेस के अंदर। क्यों करते हैं ये समझते हैं अपन। भाई कंप्लीट शहर का जो सीवेज था सीवर के थ्रू जा रहा है बाहर। अब वो सीवर जो सीवेज है कहीं ना कहीं तो आप डंप ही कर रहे हो, कहीं ना कहीं तो आप उसको डिस्पोज कर रहे हो, कहीं ना कहीं तो वो फेंक ही रहे होगे आप। भाई ये थोड़ी कि सीवेज बस यूँ जा रहा है बस और कुछ नहीं, उसको कहीं ना कहीं पर तो आप फेंक ही रहे होंगे। तो आप उस सीवेज को जहाँ पर भी फेंक रहे हो, चाहे तो आप उसको लैंड ज़मीन पर फेंक रहे हो, या हो सकता है आप उसको किसी समुद्र में फेंक रहे हो, या हो सकता है आप किसी रिवर में फेंक रहे हो, तीनों में से किसी एक जगह पे आप उसको फेंकोगे अल्टीमेटली। तो उन तीनों में से जिस भी जगह पर फेंक रहे हो तो वो क्या है, अगर सीवेज के अंदर क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेकार रही सीवेज की और आपने फेंक दिया तो तीनों ही जगह क्या होगा, प्रदूषण होगा, ठीक है। मॉस्किटो ब्रीडिंग होगी, बीमारियां फैलेंगी। आपने रिवर में डाल दिया उसको, गंदे सीवेज को ही, जिसकी क्वालिटी बेहद बेकार थी, आपने कोई ट्रीटमेंट नहीं किया और उस रिवर के पानी को ही आप यूज़ कर रहे हो। भाई ऐसा हो सकता है ना, ये रिवर जा रही थी और यहाँ पर क्या आया आपका, यहाँ से आप पानी को आ, यूज़ कर रहे हो, कोई सिटी है, ठीक है, और ये गंदा जो पानी था आपने क्या किया, इस सीवेज, ये यहाँ पर आपकी सिटी थी, एक सिटी, एक सिटी यहाँ पर है, और आपने इस सिटी ने जो गंदा सीवेज था वो आपने इस रिवर के अंदर डाल दिया, डाल दिया। अब आगे इसी रिवर से पानी को यूज़ कर रहा है कौन सा, दूसरी सिटी। तो देखो सीवेज जा चुका, अब ये वाली सिटी जो है ये तो क्या हो जाएगी, बीमार पड़ेगी कि नहीं पड़ेंगे यहाँ के लोग बाग। इसलिए अपन क्या करते हैं, सीवेज का ट्रीटमेंट करते हैं कि सीवेज को जहाँ पर भी फेंकें तो फेंकने से पहले सीवेज में किसी प्रकार की कोई ऐसी हार्मफुल सब्सटेंस ना बचे, इसलिए अपन सीवेज का ट्रीटमेंट करते हैं। बस यही उद्देश्य होता है अपना कि सीवेज को जहाँ पर भी आप फेंक रहे हो फाइनली वहाँ पर वो दिक्कत ना करे। क्लियर है कि नहीं? अब अपन बात करते हैं कि सीवेज का ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। जैसे वाटर का करते थे सेम वही चीज़ करते हैं। सबसे पहले तो अपन मोटी मोटी इंप्योरिटीज़ को हटाते हैं। कैसे? स्क्रीनिंग के द्वारा।
स्क्रीनिंग का मतलब क्या होता है? स्क्रीन्स, जालियों को लगाना। तो ऐसी बार्स होती हैं, बार्स, छड़, उनको अपन लगा देते हैं ऐसे इंक्लाइंड 45 डिग्री पर, जनरली 45 पर लगा देते हैं। यहाँ से सीवेज आ रहा है तो जो मोटा मोटा कचरा था, पॉलीथीन और ये पत्तियाँ, ठीक है, कागज़, थर्माकोल, दोने, पत्ते, जो भी कुछ चीज़ है वो सारी चीज़ इसके पीछे पीछे रुक जाएगी, मोटी मोटी चीज़ रुक चुकी है, ठीक है। अब देखो दो चीज़ करनी है हमको साथ में, दिमाग समझ लेना है इस चीज़ को अच्छे से, कॉन्सेंट्रेट से। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, देखो यही थीम है इस यूनिट की कंप्लीट। अगर आपको ये समझ में आता है इस यूनिट में आपको कुछ भी हार्ड नहीं लगेगा, अदरवाइज इतनी मोटी आपको बुक मिलेगी इसी के लिए, ठीक है ना। ये ये सीक्वेंस समझ लो आप अच्छे से। तो अपन वो देख रहे हैं, पूरी पिक्चराइज को माइंड में एक साथ कॉन्टिन्यूटी के साथ आपको समझना है। तो मैंने क्या यहाँ पर दो दो प्रोसेस चलेंगे। सीवेज के अंदर जो लिक्विड है ना उसको ट्रीट करना है, साथ में लिक्विड तो ट्रीट कर दिया, बाकी जो गंदगी जो बची हुई है उसको भी तो कहीं ना कहीं फेंकोगे, जो कचरा बचा हुआ है उसको भी तो कहीं फेंकोगे, उसको कैसे डिस्पोज करोगे, उसके भी मेथड हैं। तो आप दोनों चीज़ों को पैरेलल समझेंगे। पहले स्क्रीनिंग लगा दी हमने, ये स्क्रीनिंग, ये मैंने प्रोसेस लिखा है, देखो ये तो है प्रोसेस अपने, और इस प्रोसेस से क्या चीज़ रिमूव होगी वो मैंने नीचे लिख दिया, तो अपन को कंप्लीट यूनिट समझ में आ जाएगी एक साथ। तो देखिए भाई, सबसे पहले अपन बात करते हैं अपनी स्क्रीनिंग की। ये अपनी स्क्रीनिंग है, स्क्रीनिंग में क्या होगा, ये इस तरह से लगा हुआ है अपना, तो जो कचरा बचा हुआ है और आगे क्या चला गया लिक्विड, लिक्विड तो फ्लोटिंग मैटर तो जो बहता हुआ जो मैटर था वो तो यहीं पर रुक चुका है। आगे जो हमारा लिक्विड गया सीवेज, अब उसको आपने किसमें भेजा स्क्रीनिंग के बाद में, कॉम्यूनिटर में। हो सकता है भाई ये जो बार्स होती हैं ऐसी छड़, इनके बीच में स्पेसिंग होती है पचास एम एम भी होती है, चार से पाँच से चालीस एम एम के बीच में स्पेसिंग भी होती है। और कई जगह अपन क्या लेते हैं, मैश, मैश लेते हैं, जालियाँ नहीं होती हैं क्या जो अपने जंगलों पर लगाते हैं जालियाँ स्क्वायर, वैसी जालियाँ भी लगाते हैं। तीनों प्रकार में से कोई सी यूज़ करते हैं, कोर्स, फाइन या मीडियम। तो आपने जो यूज़ कर ली स्क्रीन, स्क्रीनिंग के बाद में लिक्विड आगे गया तो हो सकता है उस लिक्विड में छोटे मोटे ऑर्गेनिक पार्टिकल्स रह गए, कैसे भी पार्टिकल छोटे मोटे रह चुके हैं। तो अब वो पार्टिकल जो हैं वो आप टैंक के अंदर आप अगर उनको बिठाओगे तो ईजिली तो बैठ नहीं पाएंगे। तो अपन क्या करते हैं, उन पार्टिकल्स को छोटा छोटा तोड़ देते हैं छः एम एम के साइज़ में। कैसे तोड़ोगे, तो स्क्रीनिंग के बाद में जो हमारा सीवेज निकला आगे लिक्विड, उसको आपने कॉम्यूनिटर में भेज दिया। कॉम्यूनिटर एक हमारी डिवाइस होती है, वो क्या करती है, श्रेडर भी बोलते हैं अपन उसको, वो काट देती है पार्टिकल के छोटे छोटे पीस कर देती है। तो बड़े बड़े मान लो एप्पल आगे चला गया था, एप्पल के छोटे छोटे टुकड़े कर दिए उसने छः एम एम साइज तक के, ठीक है। तो वो अपना आगे जा चुका है। ये था अपने कॉम्यूनिटर। तो कॉम्यूनिटर क्या करता है, break large particles into small particles. Large particle को स्मॉल छः एम एम साइज के पार्टिकल में ब्रेक कर देता है। अब जो लिक्विड है कॉम्यूनिटर से आगे गया, आगे एक चैम्बर होता है, उस चैम्बर में हमने भेज दिया। तो फिलहाल तो उसका हमने कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं किया, बड़े बड़े पार्टिकल्स को अलग कर दिया, बहुत बड़े बड़े फ्लोटिंग मैटर को छोटे, और बाकी जो पार्टिकल्स थे उनको छोटे छोटे मैटर में हमने डिवाइड कर दिया छः एम साइज में। और अभी जो गंदगी आगे जा रही है उसके अंदर ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड भी है, इनऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड भी है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी है, ऑर्गेनिक मैटर, सब कुछ चीज़ें हैं।
वो आगे गया तो हम चाह रहे हैं कि जो मोटा मोटा जो मैटर है ना वो तले में बैठ जाए कैसे भी करके। तो हमने एक चैम्बर लगा दिया, ग्रिट चैम्बर। तो उस ग्रिट, ग्रिट का मतलब क्या होता है, स्टोन्स की चिप्स छोटी छोटी सी सैंड के टुकड़े, उसको बोलते हैं अपन ग्रिट। तो ग्रिट चैम्बर का जो डिटेंशन पीरियड होता है बहुत कम होता है, बहुत कम डिटेंशन पीरियड होता है। तो उसमें क्या है, ये अपना ग्रिट चैम्बर था, कॉम्प्यूटर से लिक्विड आया सीवेज और ये सीधा निकल गया। तो जो उसमें पत्थर वत्थर के जो कण थे ना छोटे मोटे, वो साक्षर नीचे ग्रिट चैम्बर में बैठ जाएंगे। तो पत्थर वत्थर के कण का मतलब क्या है, इनऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड। कौन से सस्पेंडेड सॉलिड? इनऑर्गेनिक। वो सस्पेंडेड सॉलिड नीचे बैठ चुके हैं, मतलब कंकड़ पत्थर सब के सब बैठ गए, लेकिन अभी भी उसके अंदर ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड बच रहा है। क्लियर है क्या नहीं? ऑर्गेनिक मैटर बच रहा है, माइक्रो ऑर्गेनिक तीनों चीज़ें बच रही हैं, वो आगे चलेगी ग्रिट चैम्बर से। कई बार हम ग्रिट चैम्बर का क्या करते हैं, डिटेंशन पीरियड बढ़ा देते हैं और कुछ केमिकल डाल देते हैं, जिससे कि क्या होता है, इनऑर्गेनिक तो बैठ ही रहे थे, साथ में जो ऑर्गेनिक होते हैं ना वो वाले पार्टिकल भी बैठने लग गए। क्यों? क्योंकि हमने उसका टाइम बढ़ा दिया और केमिकल को मिला दिया। तो वो जो टैंक होता है वो भी ग्रिट चैम्बर की तरह ही होता है, उसे अपन क्या बोलते हैं, डेट्रिटस टैंक। तो मैंने ऑब्लिक लगा दिया है, या तो आप ग्रिट चैम्बर का यूज़ करोगे या फिर डेट्रिटस टैंक का। क्लियर है क्या नहीं? तो आपने इन दोनों में से किसी का यूज़ किया तो क्या ग्रिट चैम्बर तो किसको रिमूव करेगा, इनऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड। फिर से बोल देता हूँ, समझ लेना, आई ओ एस एस का मतलब क्या है, इनऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड। और ये क्या रिमूव करेगा, इनऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड प्लस में ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड। अभी जो ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड है ना, ये बहुत कम रिमूव कर पाता है, सारे तो नहीं कर पाता है। अब जो लिक्विड है वो आगे गया, अब इसके अंदर जो चिकनी चीज़ें हैं, ऑयल हुआ, ग्रीस हुआ, इस तरह की जो चीज़ें हैं उसको हम रिमूव करते हैं, चिकनाहट को अपन रिमूव करते हैं किसके अंदर, भाई सीवेज में तो सब कुछ आ रहा है, बाथरूम का भी वेस्ट आ रहा है, अपने जो अपने वॉशरूम होते हैं उसका भी वेस्ट आ रहा है, सब कुछ चीज़ें आती हैं, केमिकल वेस्ट भी आ रहा है। तो जो चिकनी जो चीज़ें हैं उसको किस में रिमूव करते हैं अपन, स्कीमिंग टैंक के अंदर। सभी से क्वेश्चंस बनते हैं। तो स्कीमिंग टैंक में क्या रिमूव करते हैं, ऑयल ग्रीस को। अब ऑयल ग्रीस भी रिमूव हो गई, लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें बच रही है हमारे जो सीवेज है उसके अंदर। अभी तो उसके अंदर ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड बच रहे हैं बहुत सारे, ये तो थोड़े बहुत रिमूव होते थे इसके अंदर, वो बच रहे हैं बहुत सारे organic suspended solid, organic matter बच रहा है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म बच रहा है, तीनों चीज़ बच रही है अभी तो। तो फिर क्या करते हैं, स्कीमिंग टैंक के बाद में फिर जो लिक्विड को हम आगे भेजते हैं प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में। अब बात आती है ये कैसा सेडिमेंटेशन टैंक है भैया, यहाँ पर इसको प्राइमरी क्यों बोलते हैं, इसमें दो टैंक काम में लेते हैं अपन, एक तो सेडिमेंट, एक तो प्राइमरी और एक सेकेंडरी, दो लेते हैं इसलिए पहले वाला जो लेते हैं उसको तो बोलते हैं प्राइमरी और बाद में जो लेते हैं उसे बोलते हैं सेकेंडरी। ठीक, तो सेडिमेंटेशन टैंक होता है just like water treatment, water treatment plant में जैसा हमारा सेडिमेंटेशन टैंक होता है ऐसा यहाँ पर होता है सेडिमेंटेशन टैंक। इस टैंक के अंदर क्या करते हैं अपन, लिक्विड को बैठने देते हैं कि भाई आराम से लिक्विड जो जा रहा है वो आराम से सेटल हो सके। तो लिक्विड में जो हमारे ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड हैं, जैसे छोटे मोटे मान लीजिए वेजिटेबल्स के छोटे मोटे से टुकड़े थे जो उसमें कम्युनिटर में श्रेड हो चुके, टूट चुके थे छोटे छोटे पार्टिकल्स, वो नीचे बैठ गए। एप्पल के छोटे छोटे टुकड़े थे वो बैठ गए, क्योंकि अपन इसके अंदर बैठने का टाइम दे रहे हैं।
तो सेडिमेंटेशन टैंक में वो बैठने लगे, ठीक है। अब इसमें बैठ गए तो क्या चीज़ रिमूव हो गई, ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड रिमूव हो चुका है। अब वो सीवेज से तो रिमूव हो गया, लेकिन किसमें बैठा हुआ है वो? वो बैठा हुआ है हमारे सेडिमेंटेशन टैंक के अंदर। अब आप क्या करोगे, उसको भी आपको रिमूव करना पड़ेगा। वो तो कचरा हो गया ना, ये तो लिक्विड था, वो कचरा हो गया। तो कचरे को हम स्लज बोलते हैं। मैंने आपको बताया था जो बॉटम पैंदे पे जो बैठा होता है अपने ट्रीटमेंट प्लांट में, किसी भी टैंक के बॉटम में जो बैठा होता है, अ, पदार्थ, उसको अपन क्या बोलते हैं, स्लज। तो उस स्लज का भी अपन को डिस्पोजल करना है। डिस्पोजल का मतलब उसको अपन को ख़त्म करना है, एनी how, यूँ नहीं कहीं पर यूँ ही पटक देंगे। वो भी अपन देखेंगे, अभी तो सभी के अंदर बैठा हुआ है, डेट्रिटस टैंक में बैठा हुआ है, अ, प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में बैठा हुआ है। तो फिलहाल अपन बात करते हैं कि पीएसटी के बाद क्या होगा, लिक्विड आगे गया और उस लिक्विड में केवल ऑर्गेनिक मैटर है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ठीक, दोनों चीज़ अपने लिए हार्मफुल है। अब क्या करेंगे, जो पीएसटी के बाद में जो लिक्विड जा रहा है ना, उसके हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट करते हैं, मतलब उसमें से अपन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिमूव करेंगे और ऑर्गेनिक मैटर को न्यूट्रलाइज कर देंगे। क्लियर है कि नहीं? तो उसके लिए अपने काफ़ी सारे मेथड होते हैं, सोलह सत्रह मेथड होते हैं, ठीक है। Activated sludge process, trickling filter, R R A S B और काफ़ी सारे होते हैं, यू एस बी आर, तो बहुत सारे rotatory biological contactor, R B C, बहुत सारे अपने मेथड्स होते हैं, इमहॉफ टैंक, ठीक है, तो सेप्टिक टैंक मेथड, तो ये कई प्रकार के होते हैं, सब अपन डिटेल में देखेंगे। तो अपन क्या करते हैं, जैसे ही पी एस टी से लिक्विड आया उसको अपन ने उसके अंदर डाल दिया, ठीक, इन बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट दिया उन अलग-अलग मेथड के द्वारा, किसी भी एक का यूज़ करेंगे, बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट दिया <coughs> तो उस ट्रीटमेंट से क्या होगा, उस ट्रीटमेंट से हमारा जो सीवेज के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म और ऑर्गेनिक मैटर थे वो हमारे रिमूव हो चुके हैं। क्लियर है क्या नहीं? अब जो है हमारा वो तो बैठ गया नीचे स्लज के रूप में ऑर्गेनिक मैटर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बाकी लिक्विड आगे निकल गया। अब जो लिक्विड है वो गंदा पानी है अभी भी, लेकिन वो अब अपने लिए हार्मफुल नहीं है। क्यों? क्योंकि भैया उसमें से आपने सब कुछ रिमूव कर दिया, बड़े-बड़े पार्टिकल रिमूव कर दिए स्क्रीनिंग में, फ्लोटिंग मैटर। उसके बाद आपने क्या किया, उसके अंदर बड़े-बड़े पार्टिकल को छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट कर दिया कॉम्बिनेटर के अंदर। उन छोटे पार्टिकल को आपने डेट्रिटस टैंक या फिर ग्रिड चैम्बर में बिठा दिया, कंकड़ पत्थर को और इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक दोनों सस्पेंडेड सॉलिड को। बचे कुचे जो भी ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड थे उसको आपने पीएसटी में बिठा दिया, ठीक है। उसके बाद आपने स्किमिंग टैंक का भी यूज़ किया था बीच में, चिकनाहट वगैरह हटा दी थी, और बाकी जो बचे ऑर्गेनिक मैटर माइक्रो उसको आपने, अ, बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट के द्वारा हटा करके एसएसटी सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में नीचे बिठा दिया था। क्लियर है क्या नहीं? तो अब जो इफ्लुएंट निकल रहा है उसके पास किसी प्रकार की इंप्योरिटी नहीं है, गंदा तो है वो, टर्बिड होगा, गंदला होगा, बदबू भी आएगी उससे, सब कुछ होगा, लेकिन मैक्सिमम इंप्योरिटी उससे रिमूव हो चुकी है। अब आप उसको रिवर में डालते हो तो अपन को इतना नुकसान नहीं होगा, आप किसी लैंड पर डालते हो तो भी इतना नुकसान नहीं होगा, आप समुद्र में डालते हो तो भी इतना नुकसान नहीं होगा।
ये अपने सारे प्रोसेस थे जिनको अपन इंडिविजुअल पढ़ेंगे, पहली बात। <clears throat> तो ये आपको पूरा पूरा सीक्वेंस समझ में आया। यही सीक्वेंस में आपको सारे टॉपिक्स याद करने हैं, सारे इंडिविजुअल बड़े बड़े टॉपिक हैं तो उन सबको अपन देखेंगे। स्टार्ट में छोटे टॉपिक भी हैं, इनसे क्वेश्चन पूछ सकता है कोई सा भी, तो आप इनमें से अगर आपको ये समझ में आता है तो इससे ही एक क्वेश्चन बनेगा, वो आप इजीली पिक कर सकते हो कि भाई ऑयल ग्रीस को रिमूव कैसे करते हैं, स्कीमिंग टैंक, या स्कीमिंग टैंक का यूज़ क्यों करते हैं, ऑयल उसको रिमूव करने के लिए। क्लियर है कि नहीं? अब देखो भाई, ये तो बात थी अपने इफ्लुएंट की, जो गंदा पानी जो निकल गया ना उसको बोलते हैं इफ्लुएंट। क्या बोलेंगे उसे? इफ्लुएंट, गंदा पानी। और ऐसा भी होता है कई बार SST, secondary sedimentation tank आपने उसमें आपने बिठा दिया ऑर्गेनिक मैटर को, उसके बावजूद भी ऑर्गेनिक मैटर बचा हुआ है। क्यों? क्योंकि जो हमारा सीवेज था उसमें बहुत ही ज़्यादा गंदगी थी। तो उस वाले केस में अपन क्या करते हैं, उस वाले केस में अपन उसके अंदर कुछ केमिकल को डालते हैं, और उन केमिकल को अगर अपन डालते हैं फिर आप क्या करोगे, केमिकल डालने से तो वो हंड्रेड परसेंट रिमूव होंगे ही होंगे, ऑर्गेनिक मैटर माइक्रो वो बैठ जाएंगे और फिर आगे आप इफ्लुएंट को भेज दोगे। तो हो सकता है आप एसएसटी के बाद डायरेक्टली इफ्लुएंट भेज दिया आगे, और हो सकता है एसएसटी के बाद आप क्या कर दो, केमिकल ट्रीटमेंट करो और उसके बाद में आप भेजो लिक्विड को। तो केमिकल ट्रीटमेंट में क्या रिमूव होता है अपना माइक्रो ऑर्गेनिज्म। और ये जो इफ्लुएंट जो प्राप्त होता है इसके पास बीओडी कितनी होती है, लास्ट पाँच से दस परसेंट बीओडी होती है, ठीक है ना, पाँच से दस परसेंट बीओडी होती है इसके अंदर अपनी। तो ये एसएसटी था अपना, सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक था। उसके बाद आप क्या या तो टर्सरी का ट्रीटमेंट का यूज़ करोगे, केमिकल ट्रीटमेंट का, उसके बाद आप भेज दोगे लिक्विड को आगे, या फिर डायरेक्टली लिक्विड को आगे भेज सकते हो। अगर आपको दिख रहा है कि पाँच से दस परसेंट बीओडी है, डायरेक्टली आप उसको डिस्पोजल के लिए भेज सकते हो। अब बात आती है अपने दो चीज़ करेंगे अपन इसमें। ये देखो, ये जो प्रोसेस था ना अपना स्क्रीनिंग से लेकर के और स्कीमिंग टैंक तक का ओनली, ये, ये जो एक दो तीन चार प्रोसेस दिख रहे हैं, इसको अपन क्या बोलते हैं, प्रिलिमिनरी ट्रीटमेंट। और इस ट्रीटमेंट में केवल पाँच से दस परसेंट बी ओ डी रिड्यूस होती है, पाँच से दस परसेंट बी ओ डी ही कम होती है। इसमें केवल कितनी, मैं वैसे शॉर्ट में लिख देता हूँ, reduces B O D five, five to ten percent, ठीक। और जो प्राइम, जो अपना प्राइमरी होता है इसमें क्या होता है, रिड्यूसेज बी ओ डी फाइव तीस से। तो आपसे पूछे प्राइमरी ट्रीटमेंट कौन सा है, screening, comminutor, grit chamber, skimming, बस प्रिलिमिनरी। और प्राइमरी कौन सा है, उसके अंदर केवल एक और जुड़ जाएगा, प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक। तो यहाँ तक का ये मैंने ब्लू लाइन से कर दिया है, ये ब्लू लाइन, ये कौन सा है, प्राइमरी ट्रीटमेंट। ग्रीन, ये चार प्रोसेस कौन सा है, प्रिलिमिनरी ट्रीटमेंट। इसको बोलते हैं अपन बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट का यूज़ करते हैं अपन, आठ दस जो मैंने आपको बताए थे प्रोसेस का अपन यूज़ करते हैं उनमें से किसी एक का, उसके बाद में फिर अपन एसएसटी का, अम, यूज़ करेंगे और ऑर्गेनिक मैटर को नीचे बिठाएंगे। तो ये जो ट्रीटमेंट था हमारा बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट प्लस में एसएसटी, इसको अपन क्या बोलते हैं, सेकेंडरी ट्रीटमेंट। ये था प्राइमरी ट्रीटमेंट, ये सेकेंडरी ट्रीटमेंट, इसमें क्या रिमूव होता है, ऑर्गेनिक मैटर और माइक्रो। और भैया ये ऑर्गेनिक मैटर लिख रहा है शॉर्ट में, आप कंप्लीट लिख सकते हो। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म लिख रहा है, इसको आप कंप्लीट लिख सकते हो, ठीक है। और केमिकल ट्रीटमेंट को अपन क्या बोलते हैं, टर्सरी ट्रीटमेंट। ये वाली बात क्लियर है आपको।
तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। अब बात आती है कि देखो ये तो लिक्विड लिक्विड की बात करी थी, अब उन सबके नीचे भी तो कुछ बैठा हुआ है बॉटम में, कचरा, स्लज जिसको बोलते हैं, उसको कैसे रिमूव करोगे भैया? तो देखिए <clears throat> यहाँ से जो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में जो नीचे स्लज बैठी है ना, वो क्या है, हाईली हाईली ऑक्सीडाइज्ड है, मतलब ऑक्सीडाइजेबल है, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा डेंजरस है, वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर उसके अंदर है, क्योंकि वो बिठाई क्या रहा है, ऑर्गेनिक सस्पेंडेड सॉलिड, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं हुआ और आप उसको बिठा रहे हो। आपने बिना किसी उसके, केवल आपने क्या किया, एक तरह से कीड़े मकोड़े जो आ रहे थे ना, उसको आपने बॉटम में बिठा दिया, बिठाया ही तो है, मरे थोड़ी है वो अभी। और इस वाले में क्या करते हैं अपन ने ट्रीटमेंट कर दिया उनका, कीड़े मकोड़ों को मार दिया, अब जो मरे हुए हैं उनको आप बॉटम में बिठा रहे हो, ये होता है एसएसटी के अंदर। तो इसमें जो बॉटम में बैठा हुआ वो इतना हार्मफुल नहीं है, लेकिन इसमें जो बॉटम में बैठा हुआ है बेहद हार्मफुल है, इसलिए अपन उसका क्या करते हैं, अनएरोबिक डिकम्पोजिशन। इसको अपन क्या करेंगे, लेकर के जाएँगे अलग से, इसको अपन टैंक में डालेंगे। जो स्लज था, स्लज की बात हो रही जो बॉटम बैठा हुआ है, उसका अपन अनएरोबिक एयर की प्रेजेंस में नहीं करेंगे, बिल्कुल उसको दबा करके ही करेंगे कि अंदर ही होता रहे जो कुछ हो, ठीक है। उससे गैसेस भी इवॉल्व होंगी और लिक्विड भी जनरेट होगा, बहुत सारी चीज़ होंगी और अपन को प्रोडक्ट भी मिलेगा कुछ। तो ये अनएरोबिक डिकम्पोजिशन करेंगे और इसका करेंगे अपन क्या, अनएरोबिक। क्लियर है क्या नहीं? तो ये था अपना, सॉरी, इसका तो करेंगे अपन अनएरोबिक और इसका करेंगे एरोबिक डिकम्पोजिशन, ठीक। दोनों कर दिया डिकम्पोजिशन। उसके बाद में आप क्या करते हो, ये जो था हमारा कंप्लीट जो स्लज, आपने डिकम्पोजिशन कर दिया, डिकम्पोजिशन करने के बाद में अब वो क्या है, हमारा वेस्ट हो चुका है, ठीक। अब वो हमारे लिए इतना हार्मफुल नहीं। तो अब आप क्या स्लज हमको प्राप्त हो चुका है, दोनों से ही लेते हैं स्लज को, दोनों ही स्लज का इसका करते हैं एरोबिक, इसका करते हैं एनारोबिक, और जो हमको स्लज प्राप्त हुआ उस स्लज को अपन एक टैंक में डाल देते हैं, उसको बोलते हैं स्लज थिकनर टैंक। इसमें क्या करते हैं, अभी जो आपको प्राप्त हुआ है नीचे लुगदी सी प्राप्त होती है, उसके अंदर लिक्विड भी तो होगा। अरे भैया जो घर के बाहर नाली साफ करने आते हैं नगर परिषद वाले, तो म्यूनिसिपल वाले, तो क्या करते हैं वो भाई नीचे न्यू डाल जाते हैं अपने घर के बाहर, तो काला काला सा होता है, आपने देखा होगा, वो नीचे जो बॉटम में जमा होता है उसमें लिक्विड भी होता है, लेकिन पाँच सात दिन बाद देखते तो वो जम जाता है, और क्योंकि उसमें से क्या हो चुका है, पहले तो लिक्विड था लेकिन उसमें से चार पाँच दिन बाद मॉइस्चर तो ऊपर उठ जाता है और क्या बच जाता है, सॉलिड सॉलिड बच जाता है, ब्लैक कलर का प्रोडक्ट जो बचता है एंड में। तो सेम चीज़ यहाँ पर है, अपन क्या करते हैं, इसको ऐसे ऊपर में डाल नहीं सकते, बहुत सारा है, तो अपन इसको एक टैंक में डाल देते हैं, जिसको अपन क्या बोलते हैं, स्लज थिकनर टैंक बोलते हैं। उसमें क्या है, मॉइस्चर तो रिमूव हो जाता है और स्लज जो है बल्कि अपन को प्राप्त होता है, ठीक है। स्लज थिकनर टैंक क्या करता है, रिड्यूसिंग मॉइस्चर कंटेंट, वही मतलब सुखा देता है एक तरह से।
उसके बाद आप इस स्लज को किसमें डालते हो? स्लज डाइजेशन टैंक। स्लज का डाइजेशन का मतलब क्या है? डाइजेशन का मतलब है कि इसके अंदर जो स्लज है, स्लज के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिक मैटर भी है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी है, उनको अपन रिमूव करना है। रिमूव का मतलब क्या है, वो ऐसे तो रिमूव होंगे नहीं, उनको अपन क्या है इनएक्टिव करना चाह रहे हैं कि अगर वो कीड़े मकोड़े हैं तो मर जाएं, ऐसा समझना है अपन को। तो आप उसको स्लज डाइजेशन टैंक में डाल देते हो। उसमें चार प्रोसेस होते हैं, चारों का सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है। आगे तो लिखवाऊंगा ही, लेकिन आप यहाँ पर भी याद रखें कि स्पेस से आपको सब कुछ कवर हो जाए। सबसे पहले क्या होता है स्लज डाइजेशन टैंक के अंदर एसिड फर्मेंटेशन, फिर होता है एसिड रिग्रेशन, फिर होता है एल्कली फर्मेंटेशन, उसके बाद में मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है। ये सीक्वेंस में है, ये सबसे पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, एक दो तीन चार, इसलिए मैंने एरो ऐसे बनाया। ये प्रोसेस होते हैं स्लज डाइजेशन टैंक के अंदर। स्लज का डाइजेशन हो चुका है, अब उस स्लज को अपन क्या है डिस्पोज, अब वो स्लज कंप्लीटली क्या हो चुका है, एग्जॉस्ट हो चुका है, उसमें कुछ भी नहीं बचा जो हमारे लिए हार्मफुल है। अब आप उसको कहीं पर भी फेंक सकते हो, कहीं पर भी आप उसको डिस्पोज कर सकते हो। तो कहाँ डिस्पोज करोगे? डिस्पोजल के भी हमारे पास तीन मेथड हैं। एक तो है बरियल, मतलब गाड़ देंगे हम उसको, भाई गड्ढा होगा तभी तो गाड़ेंगे। तो एक तो होता है लैंड फिलिंग और कंपोस्टिंग। कंपोस्टिंग का मतलब खाद बनाना, उसका अपन खाद बना लेते हैं या फिर अपन उसको गड्ढे में डाल देते हैं, ये होता है बरियल। दूसरा होता है इंसाइनरेशन, मतलब अपन उस स्लज को, सूखे हुए स्लज को अपन क्या है जला देंगे, अगर वो जलाने योग्य है तभी तो जलाएंगे, अदरवाइज नहीं जलाएंगे। तीसरा क्या है डंपिंग इनटू सी, समुद्र में फेंक देंगे। इन तीनों में से कोई भी एक प्रोसेस का अपन यूज़ करके उस स्लज को डिस्पोज कर देते हैं। तो भैया ये थी पूरी कहानी हमारी दो चीज़ों के डिस्पोजल की। फर्स्ट सीवेज के डिस्पोजल की थी ओवरऑल, लेकिन पहला तो सीवेज में लिक्विड था उसके डिस्पोजल की थी, इफ्लुएंट की, और दूसरा जो सीवेज जो प्रोसेस के बाद हमारा जो नीचे स्लज बचता है उस स्लज के डिस्पोजल की। तो कचरा जो था स्लज उसको भी डिस्पोज कर दिया है, लिक्विड को ट्रीट करके उसको भी डिस्पोज कर दिया है। ये कंप्लीट कहानी थी हमारी इस यूनिट की। तो आप एक बार पहले इसको उतार ले, ठीक है, उतार लेते हैं आप, तो आप इसको उतार लें एक बार। अब क्या है, अब अपन क्या है इन सभी को वन बाय वन करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तो सभी कंप्लीट प्रोसेस को अपन वन बाय वन देखेंगे। इस यूनिट से क्वेश्चंस बनते हैं, देखो ये जो है ना बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, इससे बेसिकली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसको अपन करते हैं बाकी नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much.